अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to StarAakashTech YouTube channel. Guys hope so everybody fine. उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम फैंस अल्लाह पाक के हिफ़्ज़ ईमान में होंगे। तो एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो बेसिकली मैं SwiftUI की रिक्वायरमेंट बताऊंगा कि इसके लिए आपको कौन सा एक्स कोड चाहिए होगा, उसकी वेरिएंट कौन सी होनी चाहिए, और अगर आप वो ऐप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम पर रन करना चाहते हैं तो उसकी रिक्वायरमेंट कितनी होनी चाहिए। ठीक है, तो गाइस जो बेसिकली सबसे पहले एक्स कोड जो है वो आपका अलेवन होना चाहिए अगर आप SwiftUI को अपने सिस्टम में यूज़ करना चाहते हैं या SwiftUI की डेवलपमेंट सीखना चाहते हैं। तो उसी के साथ साथ आपके पास जो है वो रिक्वायरमेंट के लिहाज से दो हज़ार बारह मिड मैक ओ एस होना चाहिए, ठीक है, जिसका ten point fifteen point later something else जो भी वर्जन है वो वर्क करेगा। ठीक है, और ये आप रिक्वायरमेंट देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर। जो एक्स कोड है बेसिकली SwiftUI के लिए अलेवन होना चाहिए, ठीक है, मस्ट है। और इसी के साथ साथ जो आपके मैक ऑपरेटिंग सिस्टम है मिनिमम कैटलिना होना चाहिए, सही है, अगर आप SwiftUI को लर्न करना चाहते हो। अब बात यह है कि SwiftUI को लर्न क्यों करना चाहिए, ठीक है। अब फ्यूचर जो है बेसिकली आईओएस डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूँ एक्स कोड के लिहाज से, तो फ्यूचर डेवलपमेंट जो है वो I S I O S developer जो है उनकी ज़्यादा कोशिश यही है कि वो SwiftUI पे काम करें, क्योंकि SwiftUI easy है, ठीक है, as compare to story board. और जो ऐप हम उस पर SwiftUI पर डेवलप करते हैं आ, वो काफ़ी शार्प होती है, फास्ट चलती है, ठीक है। और जो हमारी फ़ाइल अगर सपोज़ करें हमारा प्रोजेक्ट पचास एम बी का स्टोरी बोर्ड का ले रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हमारी जो SwiftUI की जो फ़ाइल होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच एम बी दस एम बी की फ़ाइल होगी, ठीक है, जिसमें आपका कोड होगा। जस्ट आप इसमें पैकेज मैनेजर को भी यूज़ कर सकते हो, कोकोपॉड्स का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन पैकेज मैनेजर वो उसकी उसके रिलेटेड मैं इंशाल्लाह जल्दी वीडियो बना दूंगा, पैकेज मैनेजर है क्या, ठीक है। वो भी एक बेसिकली लाइब्रेरी है, ठीक है, जिसको आप इंस्टॉल करके जो है कोकोपॉड्स की लाइब्रेरीज़ को आप यूज़ करते हो, ठीक है। सेम है बट जो है पैकेज मैनेजर है उसका काफ़ी फ़ायदा है, ठीक है। तो गाइस, ये वीडियो जो थी ये तो रिलेटेड थी SwiftUI को आपने कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है। तो मैं फिर से आपको बता देता हूँ, SwiftUI के लिए आपके पास जो मैकबुक होनी चाहिए वो ten point fifteen point later something else जो भी आपके पास वर्जन है, ठीक है, उस पर वो चल जाएगा, ठीक है। और एक्स कोड जो है आपका अलेवन होना चाहिए, ठीक है। ये मिनिमम इसकी रिक्वायरमेंट्स है। और learning की बात करें तो तो आपकी जो बेसिक्स हैं एच टी एम एल और सी एस एस जो है वो आपकी उसमें क्लियरेंस होनी चाहिए, फिर आप इजीली उसको लर्न कर सकेंगे। Thank you guys, आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई है।